हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी चटपटी मज़ेदार ragda chaat. इसे खाने के बाद आप रेस्टोरेंट जाना भूल जाएँगे, बहुत ही टेस्टी लगेगी। इसको हम घर पे ही बनाएँगे, सभी को बहुत पसंद आएगी। चलिए शुरू करते हैं कैसे बनाना है। मटर को मैंने सात आठ घंटे के लिए भिगो दिया था। आलू को मैंने छील के काट लिया है। कुकर में मटर डालेंगे, आलू डालेंगे, थोड़ा पानी डालेंगे। पानी हमें इतना डालना है कि मटर और आलू अच्छे से गल जाए और थोड़ा पानी बचा रहे। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, सोडा डालेंगे दो चुटकी, जिससे मटर अच्छे से गल जाए। अब कुकर की लीड लगा देंगे। दो सीटी आने पर गैस की फ्लेम को लो कर देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। ये देखिए तैयार है। दो सीटी आने पर गैस की फ्लेम को लो कर दिया था। मटर अच्छे से गल गई है, आलू आलू भी गल गया है। दल घुटनी से घोट लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं घोटेंगे, बस इतना ही घोटना है। प्लेट में निकालेंगे। अब गार्निश करेंगे। प्याज डालेंगे कटी हुई थोड़ी, धनिया पत्ती। अब डालेंगे खट्टी चटनी, उसके बाद डालेंगे मीठी चटनी।
खट्टी चटनी, मीठी चटनी मैंने डाला, थोड़ा काला नमक डालेंगे ऊपर से। भुना ज़ीरा पाउडर डालेंगे। चाट मसाला डालेंगे ऊपर से। प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ती को मैंने डाला है। कटा हुआ टमाटर डालेंगे। आलू भुजिया नमकीन डाला है मैंने। और डालेंगे आलू भुजिया नमकीन। फिर धनिया पत्ती डालेंगे। ये देखिए ragda chaat तैयार है, बहुत ही टेस्टी बनी है। आप कोई भी नमकीन ले सकते हैं। मैंने आलू भुजिया नमकीन लिया है। ragda chaat तैयार है, बहुत ही टेस्टी बनी है, चटपटी मज़ेदार, सभी को बहुत पसंद आएगी। बिल्कुल आसान तरीके से घर पे बनाया है। एक बार इस तरीके से बना के खाएंगे तो बाहर जाके खाना भूल जाएंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से, सभी को बहुत पसंद आएगी। अगर आपको ये टेस्टी चटपटी ragda chaat ki recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करेगा। इस तरीके से ट्राई कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगी। वीडियो को दोस्तों तक शेयर भी कीजिएगा।